इतनी ज़्यादा उम्मीदें लगा रखी थी इस मूवी से, बट अब ये सोचने में मजबूर हूँ कि या ये मेरी उम्मीदों पे खरी उतरी या नहीं। चलिए आप और मैं मिलके दोनों एकदम गहराई में जाकर इस मूवी का रिव्यू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात कर रहा हूँ Gulabo Sitabo मूवी के बारे में, जिसे अमेज़न पर रिलीज किया गया है, जिसे डायरेक्ट किया है सोजित सिरकर ने। इसमें कास्ट है Amitabh Bachchan, Ayushmann Khurrana, Vijay Raaz, Brijendra Kala और बाकी अन्य कलाकार। अब इसकी कहानी पर से पर्दा उठाते हैं। देखो, मैं इसमें पहले ही एक बात बता दूं कि इस वीडियो में मैं आपको स्पॉइलर देने वाला हूं, मतलब कि इस मूवी में क्या हुआ वो चीज़ें इसमें बताने वाला हूं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपने ट्रेलर देखा होगा तो स्पॉइलर तो उसी में मिल जाएगा। इसमें कुछ ऐसा कोई राज नहीं है, कोई मिस्ट्री नहीं है इसके अंदर कि हाँ सोचो यार स्पॉइलर मिल गया यार इसने तो मेरा मजा ही किरकिरा कर दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है इसमें। तो चलो इस मूवी की कहानी की बात करते हैं। एक बड़ा ही कंजूस इंसान Mirza, जिसे प्ले किया
ये अंधा कानून है।
हाँ हाँ यही इंसान जो सड़कों पे अंधा कानून है गाता हुआ फिर और कोई इसकी बातों पे ध्यान नहीं दे रहा। चलो छोड़ो छोड़ो, back to the point. Mirza की एक हवेली है, बट नहीं उसकी हवेली नहीं है, ये उसकी वाइफ की हवेली है। वो वहां घर जमाई है। तो वो अपनी वाइफ का मरने का इंतजार करता है कि कब उसकी वाइफ मरेगी और वो हवेली उसके नाम हो जाएगी। Mirza बहुत ज़्यादा कंजूस और लालची है और वो अपने घर में रह रहे, अपनी हवेली में, अपनी हवेली में रह रहे किराएदारों के बल्ब और उनकी साइकिल की घंटियां चुरा चुरा कर बेचते हैं। और इन्हीं किराएदारों में है एक Baankey, जिसे प्ले किया है श्री श्री Ayushmann Khurrana जी ने। Baankey बहुत टाइम से इस हवेली में रह रहा है और किराया भी नहीं देता, बल्कि जब किराया मांगने के लिए Mirza जब आता है तो वो तरह तरह के बहाने निकालता है, कभी अपनी बहन को बीमार करवा देता है, मतलब झूठ मूठ का बीमार करने की एक्टिंग करता है वहां पे। और वो इस हवेली को खाली भी नहीं करना चाहता क्योंकि तीस रुपया महीने का वो किराया दे रहा है। तो इस कारण वो अब इस हवेली पे कब्जा भी करना चाहता है। वो अब ये समझ के बैठ गया कि ये हवेली उसी की है। Baankey की एक शॉप भी है जो आटे का काम करता है। वैसे ये लाइन बोलनी इतनी इंपॉर्टेंट तो नहीं था ना टीटू। Mirza अपनी हवेली खाली करवाना चाहता है, लेकिन Baankey और बाकी अन्य किराएदार इस हवेली को खाली नहीं करना चाहते क्योंकि कोई सत्तर रुपए किराया दे रहा है, कोई तीस रुपए किराया दे रहा है, तो वो इस हवेली को खाली क्यों करें। तो इस कारण सारे के सारे पुलिस थाने में जाते हैं और वहां पर थाने में उनकी बहस होती है, जहां पर एक पुरातत्व विभाग का अधिकारी ये बातें सुन लेता है और उसको इंटरेस्ट आता है इस हवेली के बारे में। तो वहां पे जब वो जाके देखता है कि ये हवेली बहुत पुरानी है तो वो उसको जैसे तैसे सौ साल की, मतलब इसको बने हुए सौ साल हो गए, ये साबित करने पे लग जाता है ताकि उस हवेली में ये बता सके कि ये हवेली अब खतरनाक है, रहने के लायक नहीं है, और उसको वो म्यूजियम में बना सके। बाकी बहुत सारे किराएदार, बहुत क्या सारे के सारे किराएदार इस पुरातत्व अधिकारी के पक्ष में होते हैं क्योंकि उन्हें वो ये घर दिलाने का वादा कर देते हैं कि उनको सबको घर मिल जाएगा, बजाय कि वो उसके साथ खड़े हो जाएं। बट Mirza ये नहीं चाहता कि उसके हाथ से हवेली निकले, पुरातत्व विभाग उसे एक म्यूजियम घोषित कर दें, तो वो कोर्ट में जाता है, मतलब वकील के पास जाता है और वकील को कहता है कि ये हवेली उससे बचा ले। तो जैसे तैसे वो उससे कागज़ निकलवाते हैं कि भाई इसके कागज़ लेके आओ, तो वो कागज़ दिखाता है, तो वो हवेली फातिमा जो उसकी वाइफ है उसके नाम है। पावर ऑफ अटर्नी अपने नाम करवाने के लिए उसके से साइन चाहिए या फिर एक अंगूठे के निशान चाहिए, तो वो इन सब चीज़ में वो फेल हो जाते हैं। सब लड़ाई शुरू हो जाती है पुरातत्व अधिकारी और Mirza के वकील में। Mirza का वकील उसको मना लेता है कि वो हवेली बेच दे, बस एक यही एक तरीका है कि उसे छुटकारा मिल जाएगा इस पुरातत्व विभाग से। तो अब इन दोनों के बीच में लड़ाई है, वकील उसको बेचना चाहता है, पुरातत्व विभाग के जो अधिकारी हैं उसे अपने कब्जे में लेना चाहते हैं। और इसी बीच पता चलता है कि जो Mirza की वाइफ है फातिमा <laughs> 95 ईयर की एज में वो भाग गई है, मतलब घर छोड़ के भाग गई है अपने पुराने प्रेमी के साथ। और रहमान को ही, जो उसका पुराना प्रेमी है, उसी को उसने एक रुपये में वो हवेली बेच दी है। ले बेटी टू कट गया सबका। तो भाई यही कहानी है। अब परफॉर्मेंस की बात करूं तो परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। और इसमें कॉन्सेप्ट की बात करें, अब देखो सच का सामना करने का वक्त आ गया। कॉन्सेप्ट इसमें नया नहीं है, वही एक मकान मालिक और किराएदारों के बीच में वही बहस दिखाई गई है, कुछ नया देखने का नहीं मिलेगा। और लास्ट में इन सब बेईमानों के साथ वही होता है जो होना चाहिए था। दो घंटे चार मिनट की ये मूवी, इतनी लंबी मूवी है, अपना इंटरेस्ट कुछ टाइम बाद खो देती है। खैर देखो, दो घंटे चार मिनट की मूवी, इतनी लंबी मूवी जब बनाते हैं तो थोड़े टाइम बाद आपको खुद महसूस होने लगेगा कि यार इसको जानबूझकर लंबा किया गया, इसको छोटा किया जा सकता था। बावजूद इन कमियों के आप ये मूवी देख सकते हैं, लेकिन बिना कोई एक्सपेक्टेशन के, कोई उम्मीद लेकर मत देखना कि हाँ यार इसमें मुझे ये बहुत ज़्यादा नया कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा या फिर इसमें मुझे कुछ अलग ही नई कुछ चीज़ें मिल जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं है यार। बट बिना उम्मीद के देखने बैठोगे तो शायद ये आपके थोड़ा बहुत आपको एंजॉय करवा दे, लेकिन उम्मीदें हैं तो ये निराश ही कराएगी आपको। बट एक बात की जो मुझे खुशी ये है कि हाँ, ये मूवी जो है वो कोई प्रोपोगंडा नहीं फैला रही है, जैसे कि और बाकी जो मूवी जो सीरीज मैं देखता आ रहा था, मैं हमेशा से डरता हूँ यार इसमें किसी प्रकार का कोई भी पॉलिटिकल या रिलीजियन से रिलेटेड या कोई कास्ट से रिलेटेड कोई प्रोपोगंडा ना हो यार। तो इस मूवी में ऐसा ही है, मतलब कि इसमें ऐसा नहीं है, मतलब अच्छी मूवी है, ऐसा कोई प्रोपोगंडा नहीं है, एकदम क्लीन एंटरटेनमेंट के तौर पे बनाई गई एक मूवी है। तो ये चीज़ मुझे पसंद आई, बट ये एंटरटेन करने में थोड़ी फेल हो जाती है। खैर आप अगर Amitabh Bachchan के फैन हैं, Ayushmann Khurrana के एक्टिंग के फैन हैं, तो बेशक आपको ये मूवी पसंद आने वाली है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा six out of ten star. अगर किसी ने मूवी देख ली है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये मूवी कैसे लगी। मैंने तो अपने विचार इस वीडियो में रख दिए, आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। मुझे अच्छे लगे तो बेशक मैं उनका रिप्लाई करूंगा, बेशक मैं सबका ही रिप्लाई करता हूं यार, अच्छे लगे या बुरे लगे हो। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।